जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम आपको एक SSC MTS से रिलेटेड बहुत बड़ी अपडेट देने वाला हूं। जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता है, SSC MTS के फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। अब दोस्तों हमें इंतज़ार है इसके एग्ज़ाम डेट का, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसके एग्ज़ाम डेट आ चुकी है। साथ ही साथ दोस्तों दो रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस भी आ चुका है। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि किन किन दो रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस आ चुका है और बाकी के बचे हुए रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस कब तक आएगा और आप एप्लीकेशन स्टेटस कैसे देख पाएंगे और एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि किस किस रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस आ चुका है और आप कैसे एप्लीकेशन स्टेटस देखेंगे। देखिए दोस्तों, एप्लीकेशन स्टेटस को सबसे पहले देखने के लिए आपको एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा। एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद आप यहाँ पे आपको एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये रीजन वाइज वेबसाइट ओपन हो जाएंगी, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, अभी तक केवल दो रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस आया हुआ है। नंबर एक कर्नाटक केरला रीजन का आया है, नंबर दो पे साउथर्न रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस आया हुआ है। इसके अलावा किसी और रीजन का भी एप्लीकेशन स्टेटस अभी तक नहीं आया है। आप सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे कि आप इसका एप्लीकेशन स्टेटस कैसे देख लीजिए देखेंगे। मान लीजिए आप इन दो रीजन से बिलोंग करते हैं और आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस देखना चाहते हैं तो कैसे देखेंगे। तो सबसे पहले कर्नाटक केरला रीजन पे क्लिक कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको लिंक देखने को मिल जाएगा, ये वाला, आपको इस पर क्लिक करना है। जिससे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो registration number date of birth डाल के यहाँ से आप जो है अपना चेक एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करके एप्लीकेशन स्टेटस देख सकते हैं। अब इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो यहाँ पे रीजन है वो है साउथर्न रीजन। अब साउथर्न रीजन पे आप क्लिक करेंगे तो साउथर्न रीजन पे क्लिक करने के बाद भी आपको यहाँ पे ऊपर ही लिंक देखने को मिल जाएगा और यहाँ से दोस्तों आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस देख सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे आप देख पाएंगे। अब यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप अपना registration number, date of birth डाल के यहाँ से भी आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस देख सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि बचे हुए रीजन हैं, जैसे कि ईस्टर्न रीजन है, साउदर्न रीजन तो का, का तो आ चुका है, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है, वेस्टर्न रीजन है, बाकी ये जो सेंट्रल रीजन है, इनके बचे हुए रीजन के कब तक आएंगे। देखिए दोस्तों, जो आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होगा वो एक से एक तारीख से स्टार्ट होगा और चौदह तारीख तक चलेगा। ये कर्नाटक केरला रीजन में बताया गया है कि एग्ज़ाम कब से स्टार्ट होकर कब तक एग्ज़ाम चलने वाला है। तो यहाँ पे देखा जाए तो आपका पच्चीस तारीख तक सभी रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस आ जाएगा। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पच्चीस से पहले पहले आपको सभी रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस देखने को मिल जाएगा और आप सत्ताईस तारीख से या अट्ठाईस तारीख से आप अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर पाएंगे।